कि आज की खेल की दुनिया को हैरान करके रख देने वाला मैच्ट फिक्सिंग का मुद्धा अब एक और नई दौर पर पहुंच गया है क्रिकेट के प्रमुक्खिलारी प्रशांत वर्मा का मैच्ट फिक्सिंग में संबन्द है ये जानकर उनके बशंसिकों में गर्मा गर्मी है ये क्या कर दिया भाई तुम ने पैसों के लिए करणों लोगों के भरोसे को दाउं पर लगा दिया है तुम मेरी एक छोटी सी गलती की वज़ा से मुझे पिछले तीन सालों से ब्लैक मेल कर रहे हो मुझे एक मैच फिक्सर बना दिया है चोटी सी गलती कहा है तुम शराब के नशे में किसी मामली लड़की के साथ नहीं डॉन डिशी वर्दन की वाइफ के साथ थे अगर ये बात उसे पता चली न तो तेरी लाश भी नहीं मिलेगी मेरे पास अपनी जान देने के सिवा कुछ पे नहीं बचा है बीसी सी आई ने प्रशांत वर्मा पर आज इवन प्रतिबन लगाने के सजा की घोशना की है भारत को कई अवस्मानिय जीत दिलाने वाले युवा खिलारी पर देश की जनता देश से गद्दारी करने के लिए उस पे आक्रोश जता रही है प्रशांत वर्मा की आत्महत्या के पीछे कई बाते हो रही है पुलिस का कहना ये भी है कि इसके पीछे किसी अंजान आदमी का हाथ हो सकता है पिछले छे मैने में शहर के चार प्रमुख विक्तियों की सुसाइट के कारण मौत हुई है इन सभी सुसाइट के पीछे असली करण कुछ और ऐसा शक हो रहा है आपका क्या कहना है सर सब कुछ अनलाइज करने के बाद विकेम टू ए कंक्लूजिजन दैड दिस इस प्यॉरली अन एक्ट आफ अफ प्रोफेशनल ब्लैक मेलर आखिर वो हाई कॉन सर मुझे पता नहीं लेकिन अन्देशा है कि कोई प्रशान वर्मा जैसे हाई प्रफाइल लोगों को टार्गेट कर रहा है सर मीडिया के द्वारा ब्लैक मेलर को आप कुछ मेसेज देना चाहते है सच बहुत दिनों तक खामोश नहीं रहता सामने जरूर आएगा और उसके बाद वो बचेगा नहीं यह स्टेट्मेंट नहीं है उसके लिए वार्निंग है उसके लिए वार्निंग है ओ हो डाट एकदम हीरो की जैसे दिख रहे हैं सुपब चुप रहे हैं नो टंकी कहीं की हेलो टीवी बहुत देख लिया अपनी बेटी का है में में स्टेक शट दिखने में तो बच्ची है लेकिन बात्रूम में कपड़े बदलते वक्त देखना चाहिए उसे बहुत खुपसूरत बेटी पैदा किया है कुछ नहीं कुछ नहीं बात्रूम की बाते बेडरूम में यह अच्ची लगती है कौन हो तुम क्रिकेटर परशांत वर्मा के बारे में जो रिपोर्ट तुमने बनाई है उसके पेज 14 पैरा 3 में तुमने जिस सिंटेंस को अंडरलाइंग किया है उन आत्महत्याओं की मिस्टरी के पीछे मैं ही हूँ मेहनत करने पर जो पसीन आता है उसे पोचो तो साफ हो सकता है लेकिन जो डर से आए वो कभी साफ नहीं होता एसी 25 पर है 18 पर कर तो पसीरा कम हो जाएगा हे कहा हो तुम हलो आफिसर मैं हवा हूँ हवा कहीं भी आ सकती है रिसेंटली तेरी बेटी के बात्रूम में आय थी अब तेरे बेट्रूम में आ रही है तुम्हें क्या चाहिए पहला फाइल क्लोज करो दूसरा जब भी कॉल करू उसे अटेंड करना मुझे नहीं पता कि तु कौन है लेकिन किसी न किसी दिन किसी के हाथ जरूर पड़ेगा उसकी भी कोई वीकनेस होगी सबकी जिन्दगी में कुछ चीज़े होती है जो किसी को पता नहीं लगनी चाहिए उन्हें कैच करना और कैश में बदलना दाट्स माइब बिसनेस माइ ब्रदर इस ग्REIT मैं उसकी तरह बनना चाहता हूं अगर समझ में Nhहाता क्या करूं वैसे आप क्या करते हैं हम ऊँका काम ध्या नहीं करता है और अपकी भाई क्या करते यह का क्रेक्तेर अशिक्ट्री ज infinite सभी सन bil कुआ कूई को कउआ ऑ दिखाई देता है ना तुम्हारी कजरारी आखे गुलाबी गुलाबी होट और यह चांद सो गोल चेहरा सब दिखता है ज्यादा बत्तम ही सिखी ना तो पुलिस को कॉल करके अंदर करवा दूंगी अप्पू दादा नाम है मेरा अगर मैं चाहू ना तो दाउद को भी आला क खड़ा कर सकता हूं को याद लागा के तो दिखा है लड़की को इस तरह चेड़ना बहुत ही घलत है यह घलत काम करें आप भाशन दे रहा है लड़की है तो देखेंगे ना अच्छी लगी तो टक्कर मारेंगे सुन मोड दुबा तो चूके भी देख लेंगे उसके लिए औरी बुलवाने तक छोड़ता नहीं हीरो पंति दिखा रहा है रोको से रोको से प्लीज रोको से यार प्लीज शायद उसे कुत्तों से डर लगता है छोड़ दीजेए इसे हाँ कि किसकी सब्सक्राइब एसिअले कुछ यहार चूप जाओ ढेटा वो आजायेगा ऑजाएगा मैं आपने जानी के बिनना नहीं जी सकती जाये ह। substitut ऑच टो ऑबोई को बाई क जाये कित इनाफ ए नहीं अाँ tenemos on a कि है जॉनी की तुम्हारे जॉनी की ही आवाज है उसे हमने किड्नाइब किया है कुट्टों को किड्नैप करने कि धिन आ गये हैं कुछ नहीं कि छाएंगे कुछ नहीं के लिएक सर्प हुड़ाने के लिए तु आरामकर जाएंगे पच्छास हजार, बीस हजार में तो खरीदा था, सुहागराद के लिए कितना कर्च होता है, यही दस हजार, फिर डिलेवर के लिए, एक लाख, समझ किया, कहा आना होगा, चार मिनार, फुरानी मस्चेड, क्या हुआ पाबा, वाट हापन, क्या हुआ जी, सोचा था है कि लड पर चल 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 तू जाद प्यार पुरानी बात याद आ जाती है लड़कियां और शराब एक जैसी होती है यार थोड़ा सा कॉंसेंट रेट करते ही कनेक्ट हो जाती है लेकिन प्यार नहीं करना चाहिए हाट फेल हो जाता है यह सिर्फ कोई लवर नहीं है यह कोई विल्ट फिलोसफर है हालो एक घंटे में आपके कर पे इंकम टेक्स करेड़ पड़े अलो कौन वोल रहो हालो एंकम टेक्स करेड़ पड़ने बाली है जल्दी साफ करो सब कोछ डालने से पहले रेड के लिए कहा जा रहे है यह कभी नहीं पूछना चाहिए पारते रहे हैं अधै सर्वाज अधैसर उसलेगे देड़ने भास और अधैसर नहीं लाएड करेड़क्वाटर है सब कुछ सीज़ करके हेड़ क्वार्टर में भीज़ दो कि आया माधित्य नाराय कमिश्णर अफ इंकम टेक्स आपको फोन मैंने किया था एक घंटे में आपके घर पे इंकम पैस क्रेट परने वाली है अगर इनके प्रवचन यूट्यूब पर अप्लोड करो तो व्यूज लाखो में होते हैं निमासी बाबा के लगते बड़े बड़े टेंट हैं ये भूमी पर भगवान के एजेंट हैं सब हाध के लखीरे देखकर भविश्य बताते हैं। लेकिन बाब लेकिन इस सारी भगतिने वेट कर रही है। वह हुआ नहीं है स्च राज मुली मेरी बात मानकर बाहु बली सीजण में रिलीज के उसने देखो कितनी बढ़ी हिट हुई उन्हें अनुगरफ करना है प्रेम के विशे में प्रेमअभीशेक सिनेमा में 12 वेरील में 48 वे सीन में सवामी जी ने कहा है देखो सिर्फ एक ही तरफ देखो दूसरी तरफ देखने की कोशिश मत करो नहीं सहपाओगे इसलिए हमे प्यार सिर्फ एक ही तरफ देख करना चाहिए बाबा के प्रवजन तो अद्भूत ही है बाबा की लीला महान है बाबा जैनिमासी बाबा आजकल मेरी जिंदगी बहुत ही बेकार हो गई है दुर भाग के मेरे आसपास वाइफाई की तरह घुमता रहता है एक भी शब्द बोलता हूं तो ऐस लगता है कि जैसे कुट्टे की जिंदगी बाबा आपको तो प्रिजेंट फ्यूचर सब पता रहता है जब तक यह बाबा तुम्हारे साथ है तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता यार मुझे इस कुट्टे को देख के लग रहा है कि जितना मांगें उत्ता देखा मेरी बात सब्सक्राइब काम कर रहे हैं दो दिन में प्याज के साथ मूल भी आधा चुका देंगे वह सब ठीक है पहले यह बता हो कहा हम हम अमरावती जा रहे थे लेकिन अब कुनूर में है कुनूर से राइट में देख ज़रा कर दो दो देनल उसने क्या कहा उसने क्या का सुनाए ने दिया भाई तो क्यों टॉक यहने जो गाँ और जो च्छुराइद या शरा अ बहागो ए फे आगर को कि अलुड Crush एप हा एंञ फिर ए , जर ऑप पिज्चान है तक की टूर सी फिडके ग़ंडर दॉक है क्रुशिक था पो पिर समझ है क्यों तिनों से दिखाए नहीं दिय कंसे लेने के बौद एक बार तू मिलना चाहिए था इसलिए भाई अकाउंट नमबर मेसेश कर दीजिए जैसे जैसे पैसे आएंगे हम देंगे हमारे आदमीे दियों नहीं होते तब गरन्गरल्फ जहाए पो ै जम्मा करें अमाउंट थोड़ा भाई ब्याज देने में मुश्किल हो रही है थोड़ा टाइम दीजिए पूरा अमाउंट दे देंगे तुम तीनों को देख कर क्या सोच रहो जानते हो तुम तीनों के टुकडे-टुकडे करके कुट्तों को खिला दू ऐसा मत कहिए भाई प बाई को फिर से याद मत दिला अभी वो सब क्यों क्या हुआ भाई मैंने भी एक लड़की से प्यार किया में फिर अधिर एक लड़की ने क्या कहा ने Mauna भी तक नहीं मिले एक कि हार्ट अटेक्व से क्या तुम्हें कैसे पता तुम्हारा चेहरा है एंसा मेरि यह लव स्टोरी यह इसलिए आपके इमोशन पहचानगे तेरी मेरी प्रेम कहानी भी इसी जगह से स्टार्ट हुए थी भाइया पहली बार उस लड़की को आपकी वज़़े से देखा था मैं समझाने बता बताओंगा लेकिन आपको मुझे थोड़ा टाइम देना पड़िगा अगर स्टोरी अच्छी लगी तो टाइम दोंगा अगर अच्छी नहीं लगी तो तेरी किड्नी निकाल लोंगा ठीक है भाई अगर फ्लेश बैक में एक दिन अगर कल हमारी कार कंपणी बहुत सक्सेस्फुल होकर टाटा टॉयटा की कॉंपिटिशन में आ जाए ना तो भी हमें ऐसे मिलकर रहना है तो बाद में देख लेंगे पर दाल के लिए टमाटर कंपड़ेंगे जाके लेकिए अब देख लेना टागेट अगल टॉयटा है तो ट देख लिए अबढ़ें सकता था खेन ता है किसी हीरोइन को भी सब्सक्राइब रेट। कर दो तिन गंटे लगेंगे बोल दो एक घंटे में हो जाएगी एग जुपिटर होटेल में हूँ पारकिंग लॉट में कार पार करके कीज ऊपर लाकर दीजी ओके शूर मैडम आपका नाम क्या सेप करूं चाहे कुछ भी कहो फोन में लड़कियों के आवाज बहुत ही अची लगती है अपने बारे में यही सोची कि फोन पर लड़कों के आवाज बहुत ही अच्छी लगती है मेरा शोना शानू और तो से सच बोलने वाला आज तक ऊपर नहीं आया चाहे वह मैकनिक हो या पती हो तो कार रेड़ी करके रख मैं रिचार्ज करके आता हूँ जे बज रहे वैसे भी शाम को मुझे दिखाई ने देता अब इन्हें कैसे मेनेज करूं क्या हुआ तूने तो कहा था कि पांच बजे बस्टॉप प्याएगा साड़े पांच बज रहे हैं उसकी घड़ी बंद होगी आ जाएगा बाई मतलब उसका किड़ लेप करने के लि पारो बोलो पारो जानू यह अभी अभी बाहर करें कमसे का माज तो आ जाओ ना मैं तुम्हें 10 सालों से कह रहा हूँ सुबा फोन करने के लिए तुम संसेट के बाद फोन करती हो मुझे दिन में मिलना अच्छा रगता है कल सुबा आता हूँ तुमसे मिलने ठीक है यह फो सोल उचुमें था वो सुबह बाहर नहीं आता मैं रात में बाहर नहीं निकलता तस सालों से ऐसे ही मामला पॉस्ट पन हो रहा है आप रात को बाहर क्यों निकलते हो भाई मेरे और सूरज की ट्यूनिंग है रात में नहीं दिखते हैं कि मैं फोन में 50 रीचाच कर मून के साथ सबका मूड बनता लेकिन मुझे गुस्ता आता है मैंने का थना नहीं आएगा और कितनी दरवेट करें थोड़ी दर और देख लेगा मैं तो नहीं देख सकता अरे अरे देख बारिश हो रही है और कब तक वेट करेंगे बारिश का हो रही है उसे तो टेप आन किया है बारीश होगी तो मुझे दिखेगा नहीं क्या मुझे अंदर समझ के रखा है अब ही यहां से निकल टेप आफ कर और गाड़ी स्टार्ट कर अरे हां बस टॉप पर पहुंच गया भाई इसके टाइमिंग कैसी के तैसी सब कुछ बलर हो गया कुछ कहके मैनेज करता हूं वह पैंट शट वाला है क्या आपको जवाब नहीं फोटो देगे बिना पैचान लिया रेड टिशट वाला यह आशकल तो धोती वाले भी पैंट पहनते हैं हम जाकर उसे लाते हैं आप कार गुमा कर लवाए इसी हालात में कार घुमाऊंगो तो नहीं जाने किसको ठोक दो एए रुक रुक क्या समझ रखा मुझे मैं कोई ड्राइवर हूं ड्राइवर नहीं डॉन हूं अगर मेरी सटक गई ना तो तुम सब क्या सब मरो होगे तो गाड़ी घुमा मैं उसे लेकर आता हूं इन बेवकूफों को तुम मैनेज कर लिया लेकिन इस ट्रैफिक को कैसे मैनेज करूं देखके चलना अरे दिखाई देगा तो देखूंगा ना माई एक्शन पर उतरते हैं तो टार्गेट कर सिवा ट्रैफिक भी ने अरे मैंने किसे कहा था आप किसे लेकर आ गए इस फोटो में उस लड़के में कोई पड़क नहीं है क्या दोनों एक जैसे ही तो है अरे मैं क्या इसकी तरह दिखता हूं अंधा है क्या इससे कैसे पता चला कि मैं अंधा हूं थोड़ी दिर में जग्गू भाई आएंगे उन्हें ये बात मालूम चलेगी ना तो फिर समझ लेजी हम सब की वोट लग गई भाई प्लीज भाई आप पीछे से मार दिया वो तो अच्छा हुआ मेरा सिर नहीं पूटा है पहले इसका मुह बंद करो है जो कहता हूं ध्यान से सुन इसकी फैमिली को फोन कर और धमकी दे कि अगर लाग रुपे नहीं मिले तो मार देंगे वो लोग लाग रुपे देंगे और भाई से कहेंगे कि अगर यह बात भाई को मालम चली तो बोल दूंगा कि आइडिया तेरे दिमाग से निकला है और इसे अपना गवाह बना दूंगा अरे भाई क्या बोल रहें मैं फस जाओंगा पहले यह काम ख़तम करो निकाल रहें तरे बाप का नाम क्या है वो कहा रहता है उसका नमबर द मोबाईल निकाल रहा हूं तुने कहा कि गल्फेंड नहीं है तो फिर जानू नाम किसका है अब जानू मेरी लवर नहीं है उस लड़की का नाम जान की है शौटकट के जानू है हलो तुम अब तक नहीं आए तुम्हारी लिए एक घंडे से वेट करे हूं कब आरे हो पूछ जल्दियाओ ना भाई इस लड़के की गल्फेंड का दिल तो किस के लिए दग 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 रहे है किस नहीं बै कीज बड़ी की मात्रा इस का मतलब क्या होता है किस मतलब चुम्मा किस का मतलब बहुत देर तक एक दूसरे को चुमते रहना सुन तुझे बात बोलता हूं तेरे बॉइफर्ण को मैंने किड्नाइप कर लिया है तू लाख रुपे देगी तब हम इसे छोड़ेंगे और अगर नहीं दिया तो समझ ले यह खलास हां हां पैसा दे और इसे लिखकर जा अब तेरे हाथ में इसकी जिंदगी है एड्रेस लिख ले अमीर पेट ओल्ड बंगलू हां चलो बाए तुम लोग फैन का सुछ दबाबा कर लाइट कर जलने का वेट क्यू कर रहे हो यह नहीं होगा उस लड़की का और मेरा कोई संब अगर वो लड़की आई तो तेरी गर्ल्फ्रेंड है नहीं आई तो कस्टमर है अगर बंगलू ओकी यह कोई लड़की आई है क्या फोन आपने किया था भाई देख रहे हैं क्या दिखती है भाई हाँ देखा एक थोड़ा फीका है क्या बाई कितनी तो लाल आई है ए लाल तेरे लिए होगी मेरे लिए नहीं है हलो इसक्यूज मी यह पैसे लेकर उसे छोड़ दीजिए दिखने में तो तुम इतनी अमीर लगती हो इतनी खुबसूरत हो लेकिन प्यार करने को तपोरी मिला था वाट मैंने उसका चेहरा भी क्या जबर्दस्त आइडिया दिया आपने भाई है वह लड़की आई इसलिए बच गया नहीं तो जिग्गु भाई तेरी हड़ी पसली एक कर देता है यह क्या यह खुद से बाते कर रहा है सिग्रेट प्योंगे कॉमन सेंस नहीं है लेकिन कर्ट सी तो है जला ले कितनी दर कर रहा है जल्दी कर अबे अरे मल गया मैं अरे उसे क्यों मार रहा है अरे मैं कहा मार रहा हूं वो मुझे मार रहा है मैंने उसे ही कहा था पकलो उसे पकलो झाल से बाते कर रहा है सुर्च भाट यह था Do झाल झाल हेलो हेलो आपने ये क्या कर दिया उन्होंने पैसे क्या मांग लिए आप से तो आपने रिस्क उठा कर लाक रुपे दे भी दिये एसे बात नहीं है कभी कभी दुन्या भर के पैसों से भी एक जान नहीं बचाई जा सकती ऐसे में लाख रुपेओं के लिए एक जान को कैसे जाने दे सकती थी क्यों सही कहाना मैंने एक अंजान इंसान के लिए आपने जान बचाने के लिए जानना जरूरी नहीं है ना अटो कार कल लेकर आईएगा ठेकर देखकर पता चला लड़की सुंदर है लेकिन जब उसका दिल देखा तो पता चला उसका मन भी उतना ही सुंदर है नेक्स्ट डे कार डिलीवरी के लिए कॉल किया तो उसने कॉल जाने के लिए कहा यह ठीक है अरे सूपर लड़कियों की बहार है यह बहुत है यह मूनलाइट में देकर सुचा था सुंतर है डेलाइट में तो और भी सुंतर लग रही है हाई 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 चल कीज दे यह बालू यह बॉब जी और वह अपर गाउं से और लोगों को भी बुला लेते हैं भाई तुम्हें थोड़ा गुस्सा जादे ही आता है भाई कहां मतल क्या बजाती है आपकी कार रिपेर हो गई है एक बार करेंगी धक्का मार कर लाए हो नहीं चला कर लाए है तो फिर टेस्ट ड्राइव क्यों टाइम पास के लिए मतलब आपकी कार का एंजिन बहुत स्मूथ है और कौन सा यूज़ करती है बता देंगी तो अपने कस्टमों की प्राप्डूस को वही रेखमेंड करूंगा झारतन है रॉइल हम करने के दूज़ कैने क्यों कर आइब कोई प्रब्लम हो तो कॉल करनी के लिए तो देखना कॉल आजाएगा क्यों कि उस लड़की की कार खराब हो जाएगी है तो जानु का फून है यार उठाना है है कि उस दिन एंजीन प्रब्लम आई थी ना तो अब कर्बोरेटर प्रब्लम आएगी इसका यह मतलब था आप एक घंटा रिलेक्स कीजिए ना कार अभी रुपेर कर देते हैं क्या का एक घंटा अगर अगर अपको अजन्ट का में तो बताईए यह बाइक पर ड्रॉप कर देगा इसके साथ चीची मैं जाओंगी घबरागी है मत इसने एक साल सर्कस में काम किया है आपको बहुत अच्छे से हैंडल करें आप इस सब की टेंचर मत लीजिए आप तो बस कॉफी शॉप पे जा के कॉफी पीजिए आप पीते रहेगा यह बोलता रहेगा इतने में तो अम गाड़ी ठीक भी कर देंगे आपका कोई बॉइफरेंड है क्या चार है मेरे बॉइज के बॉइफरेंड होना तो इसलिए इन्हें पूछ रहा था वैसे यह इन्फरमिशन दो में चाहिए क्यों मतलब बॉइफरेंड की भी तो कार होगी न उन्हें भी हमारे गैरेज में लाने को गई है अच्छा कवर क आपके पापा क्या करते हैं सबजी मंडी में सबजी बेचते हैं तुम क्यों पूछ रहे हो अरे क्यों का क्या मतलब होता है कुछ तो बात करनी पड़ेगी ना कुछ बात करने के लिए कार कहां से खरीदी कितने में खरीदी माइलेज कितना देती है यह सब भी तो पूछ सकते है ना आपको कैसे पता आपकी तरह सालेंट रहने वाली लड़किया अच्छे से पढ़ती है क्रीम बिसकट जाहिए वन सेकंड जिस गाड़ी में सालेंसर ना हो ऐसी गाड़ी को सहन करना बहुत मुश्किल हो जाता है अगर आवाज करें तो इसके पुर्जे तोड़ देना व क्या एक घंटा हो गया आप से बात करते हुए वक्का पता ही नहीं चला वेटार बिसकट पुराने हो गए है अगली बार बदल देना क्या बोलता है आप तक तो पटा लिया होगा ना आपकी क्या ठीक हो गए क्या रे कुछ काम बना किया है कहां यार वो कबाब में हट्टी पर आपकी बन के बैठी थी ना कि तेंशन मतले किसी ने किसी दिनी कार लिक अपनी आज में आया तो ब्रेक निकाल दी निए इसले मैं पब्लिक ट्रांसपर्टी उज करती हूं हर रिपेर के लिए पोरी गैंग का आना जरोरी है यह गैंग नहीं है इस सब अपने अपने का आज फिर खराब होगी आपती गराज में लाने के बाद यह सारी प्रॉब्लेम्स हो रही है किट्टू वाइरिंग प्रॉब्लम एक्सपर्ट है बस थोड़ा वाइरिंग इशू है ना दो गंटे में ठीक करी देंगे दो गंटे लेगे हां इन दो घंटों में हम थेटर में मुवी देखेंगे और किट्टू हमें कंपनी देगा है रहा इंजक्तली यह देखिए मेरा दोस टिकेट लेकर भी आप पूरी प्रिपेरेशन के साथ आए हो चलो चलते है करने के लिए होरोर मुवी मिली थी क्या रोमांस करने के लिए होरोर मुवी सही होती है यार तभी तो टचिंग होती है कि हुआ है कि अब जो आप मुवी खत्म उने के बाद बताये बिना ही चली गई बहुत डर कहीं थी क्या हुआ है मुझे यसी होरर कॉमेडी मुवी बहुत पसंद है और आपको मुझे भी स्क्रीन पर होरर और उसे देखते वक्त आपने जो कॉमेडी की दोनों अच्छे थे वैसे प्रॉब्लम क्या है होग इसा कैसे हो ग्या है आपको कैसे बता कि ग्याइव यह तो एक साईड़ एफ्ट होताई यह जैसे जैसे इंजन प्रॉब्लम आते वैसे बैसे वैसे किट्टू अगर चाहो तो कल से मैं ही करा जाओंगी नए प्रॉब्लेम्स क्रेट करके खार खराब मत करो फ्रेंट्स आप दस मिनित अदर बैठिए मैं कार्ठी करके आता हूं आप लोग ग्रेजुएट्स हैं कॉलेज में मेकेनिकल इंजिनियर्स हैं लीज पर गैरिज चलाते हैं मतलब आपकी कॉलेज से फ्रेंडशिप है उससे भी पहले से कॉफी शेहर के बार जो आनाथाले है ना वह हमारा ही है वाव आप लोग ने बनाया नहीं हम वहां बड़े ह आज लेट क्यों आया डड़ी से जगड़ा हो गया यार किटू गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है ग्यार ब्लॉक हो गया शायद एक बड़ देखना जरा बाई बाई बटा वो कौन है सनी नाम है उसका उसका बाप उसे काम पर भेजता था और यह उसे स्कूल भेजता है मंतली सलारी और उसकी फीस भी देते हैं हम कहते हैं हमें क्या करना इसके मबब देख लेंगे पर यह सुनता ही नहीं है उन्हें बोलो कि बच्चों से काम नह जैसे अक्सिजन के बिना इंसान मर जाता है ना एजुकेशन के बिना इंसान का फ्यूशर मर जाता ये इसकी फिलोसोफी है थैंक यू हमारे इतनी सारी प्लानिंग के बाउजू दो फ्रेंड कहके चली गई यार उसे तेरी फिलिंग समझ भी आ रही है मुझे तो ऐसा नहीं लगता यार मुझे भी लगता फेलिंग्स में म्यूजिक अड़ करके अब उससे मैं अच्छे से समझाऊंगा हेलो, कौन मैं किट्टू बोल रहा हूँ, फ्राम कार केर, कार रिपेर की थी ना, तो पता करने के लिए कॉल किया कि कैसी है कल ही रिपेर करवाई थी ना, इतनी जल्दी क्या होगा नहीं, मतलब रिपेर की थी न, तो डेली एक बार कॉल करके हाल चल पूछना हमारी responsibility है जरूरत नहीं है, कुछ होगा, तो मैं फोन कर दूँगी हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं ही करूँगा मैं करूँगी मैं करूँगा ना कहाना नहीं कहाना प्रॉब्लम नहीं है ठीक है जानकी कुछ समझ में आया बच्ची समझ रखा है क्या देखो, ये Facebook, WhatsApp जादा यूज मत करना समझ में आया आ रहा है किट्टू अगर तुम्हे कोई लड़की पसंद आई तो तुम प्रपोस कैसे करोगे मैं प्रपोस नहीं करूँगा तो फिर? प्यार तो एक फीलिंग है अपनी फीलिंग सामने वले को समझ में आनी चाहिए उसे लफजों में बया नहीं कर सकते समझ लेना चाहिए अगर समझ नहीं आई तो? अगर अपने प्यार में सच्चा ही हो तो पक्का समझ में आएगा मतलब क्या मेरे प्यार में सच्चा ही नहीं है तुम्हारा प्यार तुम्हारा प्यार तो तुम्हें मेरी फिलिंग समझ नहीं आ रही है न है सुनो रहे हमें अप्रें पताइबी कियोत पर गराज मिल रहा है यार क्या बात कर रहा है तू तीन मेने में रेइस्ट्रेशन है सच में है लेकिन मेरा मन तो वैजाग में लगा हुआ है तू जो बोलेगा मुझे समझ में यह देख भाई कर जा लेने के बाद फ्रेंड और ब्रेक अप के बाद गल्फेंड फोन ने उठाती है सब जानते है अब तेरी तो तेरे मुझे अच्छे बाते निकलती नहीं है क्या है हाई है वन वीक आ था चार दिन में आ गई मिस्किया मुझे नहीं करूंगी तब ही तो जल्दी वापस आ गई ना है सुना ना है सुना एरपोर्ट से सीधे यहां आई हो हाँ आदे घंटे में हॉस्टल नहीं पहुची तो वाड़न इंट्री नहीं देगी फिर भी तुम्हें देखने के लिए मैं यहां चलिया है तुम्हारे लिए गुड न्यूज है एक हफते में मेरी फैमली यहां शिफ्ट हो रही है आदी हो गई तो मेडम के पास फिर से वरकर बंदके काम करना पड़ेगा वाट तुम गैरेज करीद रहे हो मैडम के फीट पाओ हमारा फेट ही बदल गया ठीक है देर हो रही है मुझे जाना है जानू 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 थोड़ी दे रुख जानू जानू प्लीज थेंक्यू किटो बाई बाई गुद नाइट जानो क्या है कुछ नहीं तुम कुछ मांगना चाहते हो थोड़ा उधार दो कि मुझे कल मैं लोटा दूंगा कितने पैसे नहीं मांग रहा हूं किस कर दोना यह सब शादी के बाद तो फिर प्यार क्यों किया सिर्फ देखने के लिए शादी के बाद जो करते हैं उसे शादी से पहले करनी के लिए प्यार क्रीएट किया है प्लीज सिर्फ एक बार किट्टू कोई देख लेगा कोई नहीं देखेगा प्लीज दे दो ना एक बार इसके एक्सप्रेशन तो देख भाई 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 किस मैंने किया है फील मैं कर रहा हूं फील भी तो मैं करूंगा ना तो तु ही करना यार तो ठीक है तो फिर तुमने डुएट भी गाया डुएट क्यों भाई लिप लॉक के बाद गाना गत्व है ना क्या बहिया किस जमाने से हो आजकल गाने कौन देखता है हम तो सिधा सीन देखते हैं यह लो यह सबका बोनस अब तेरे तीने जार और तेरे वी तीने जार थेक है ठीक है ठीक है एक कार रिपेर हो गई हाँ प्लग प्रॉब्लम थी वह हो गई यार जानकी के कार बें यह बैग था मैं ही तुम्हें कॉल करना चाहती थी क्यों किसको भूल नहीं पा रहे हूं क्या इसलिए बैग भूल गई ओ नू उसमें 25 लाक्स है 25 लाक्स बोला था ना प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं पापा ने एडवांस देने के लिए भीजवाय थे तुम इतनी केरलेस कैसे हो सकती हूं और शादी के बाद तुम घर कैसे संभालोगी संभालने के लिए तुम होना टेंशन नहीं है तुम्हारे पास रखो कल सुबह ले जाओंगी मैं क्यों अभी मैं तुम्हें लाकर देता हूं किसके लिए आ रहे हो मैं सब जानती हूं या यह ले खिटू किटू किटू क्या हुआ अरे बैग में पैसे नहीं यह और वह भी कहीं नजर नहीं आ रहा है पैसे बहुत बुरे होते हैं यार मुझे भी बुरा बना दिया अपनी जिन्दगी ग्रीज के दागों के साथ गैरेज में भीत गई इसलिए अपनी बच्ची जिन्दगी को और इस अपर्चुलिटी को वेस्ट नहीं करना चाहता है इसलिए पैसे लेकर भाग रहा हूं मु नहीं संबल सका तो क्या मेरी बेटी को खाग संबले का अरे यार हमने घराज खरीदने के लिए पैसे बजाए थे ना उसमें दस लाग तो होंगई और पंदरा लाग अरेंज करके उसे दे दे दिगे ना तु पागल हो गया क्या अब उसमें तो तेरे पैसे भी है क्या बोल फाइनस कंपणी का नाम लेके तू हॉस्पिटल क्यों लेके है रहे बेचारा सिक्यारीटी के बगएर पैसा देता है भागने वाले ज्यादा हो गया है शायद प्रॉपर्टी हॉस्पिटल को बेज दे होगी तरे हाथ जोडता हूं तो यहां पर क्यों आ गया एक बात बता सफाः कर भाग गया था यह भोई है उसने नहीं मारा था अब लस्फार आपको क्या हो गया प्र समझ में आएगा तुम लोग क्यों आयो उस दिन पैसे लने के लिए मुझे लेकर आए थे न भाई-आज पैसे लेने यह यह है कौन है यह लग करजे के लिया बाई है बताओ किता चाहिए 15 लाग भाई कि पुरी करके पैसे प्रेगाई है यह भाई में तो मुझे भगवान दिखाई दे रहे हैं मुझे तो निमासी बाबा दिख रहे हैं शुरू में बाबा लगते हैं अन्दर आजाओ करजा देते वक्त बीपी चेक करवाते हैं सेंपल क्यों क्यों करजा देने के लिए लोग आईडी प्रूफ या एड्रेस प्रूफ मांगते हैं लेकिन यह लोग तो ब्लड ग्रूप बिना सिक्योरिटी कदंदा है तुम्हारी सेहत हमारी जरूरत है यह क्या है आखे गई ना अखेंगा क्लीनिक होगा नशे में चिला रहा होगा नशाना चड़ने पर चिला रहा है दस्तका ब्याज इसे लिए अपना बॉब जी बुरा है लेकिन उत्रा बुरा भी नहीं है ऐसा क्यों पैसा लेकिए और कार छोड़ दिया इसलिए देख ना पैसे तो आरेंज होगे कर लाते रे है जानु तुम अगई कब आई अब ही तो आरही हूं येलो बैग येलो कीज ओके थैंक यू आप तो लिए जानु पूरे है या नहीं चेक कर लो ना इसमें चेक क्या करना सेंग एंगे सेंगे सेंगे जावर फर्क पड़ेगा इसा क्यों कह रहा है बैग और कै वैसे बाब जी कहा है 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 बाब जी अरे वो अनाथ है ना है मतलब उसकी दादे भी अनाथ है इसलिए दादी अनाथ है अरे जानू जानू जानवर जानवर को जनम देता है इंसान इंसान को देता है इंसान को देता तिन रात मेहनत करके जैसे तैसे-एक महने का व्याज चुका दिया लिकिन जब हमारे एक्पुक ऑप उठा कर लाए तब समझ में आया और की क्र्णा लेना क्या होता है干़ा इसका कोई लेना देना नहीं है करजा चुकाने की जिमेदारी मेरी है इसे छोड़ दीजे भाई किटनी तो आपन इसका निकालने वाले हैं जादा भी निकाल लेंगे करजे की सिक्रेटी क्लाब कुछ और भी तो ले सकते थे ना वाटी के पार्ट्स क्यों अलो भाई है क्या एक मिनिट भाई बोलिए बाट् यह फोन कार दो ना जा पका दे दूगा भाई बरोजा करो प्लीज नहीं तो मेरा हाट मेरा दिल निकाल के दे दूगा जा ज़ा शब्सक्राइब जल्दी के लिए किड़नी निकाल रहा था मूल के लिए क्या निकालेगा समझ नहीं आ रहा है दर्मत यार सब के लिए बाबा है ना बाबा अब आपी को रास्ता दिखाऊ हमारा पपी लापता है जो लाएगा उसे दस हजार रुपए तु क्या जाता है उस कुत्ते के लिए हम लोग जख मारें बाबा है ना यार पोसर दिखाने वाले भगवान ने पपी को भी तो दिखाया है सेम टू सेम है यार हां सही गोला नीचे देख अरे हां यार कहां गया है बगवान देता है तो चप पर फाड़ के देता है सब कुछ निमासी बाबा की देया जय निमासी बाबा एक बात बता यार कितने कुट्टों को ले जाना पड़ेगा यार इंसानों को किद्नाफ करने के लिए कार चाहिए चाहिए खाना वी चाहिए और कुट्टे को यार चलो हम जो खाते हैं उसमें से खटी डालो खुश हो जाएगा वो और पकड़े गई तो इंसान तो कोट में जाकर गवाई दे सकता है बेचारा कुटा क्या करेगा वह तो बे जुबान होता है नहीं बोल पाएगा पर यार कुट्टे के लिए उतने पैसे देंगे क्या एक जम दुरभागय कार दिखाता है दुरभागय राह दिखाता है यह बात है और वहां दिख रहा है कुट्टा लेट्स गो तो चुपकर मैं वाच्मेन का ध्यान डाइवट करता हूं तो कुट्य को उठा कर लिया वाई है माची से क्या और क्या यह तो वही बात होगे चोटा सा पैकेड़ और बड़ा धमागा चोटा क्यों मेरे जितना है अंदर एक और है तीन है गया काम से हाण्हाण बढ़ा हु झॉ है अघर उन्ट मुट्राना एका आख जड़ा एंदर एंदर एउर बढ़ा है एंदर जड़ मेश्थ अन्टा भड़थ हैंदर आए औ कि यह तो शॉल्ड़ेह आए हुआ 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 है इस अपना है अपना है पार्सो दूसरा था ना ना पैट केसंटर सुरूग तुमा आओ ना चाला एट है आज ही सू होट आई लाइक इम कर दो कर दो कि यह क्या फॉर्म परफी में क्या पसंद आया तेरे लिए तो लाया था कुट्टों के पीछे भाग भाग के पूरी बॉड़ी से कुट्टों जैसी बदबु आ रही है इसे मीट परे कहते हैं इसे लगाने पर हम कुट्टों को मोटी हड्डियों की तरह दिखाई देते हैं आज कल ब्रेक अप्स के लिए भी पार्टी होती है है काइस होब इंजॉइंग पार्टी है है ने बताया था ना मेरे बॉइफ्रेंड के बारे में यह है किट्टू कृष्ण हूर्थी तुम्हारे बॉइफ्रेंड को आई प्रॉब्लम है क्या ऐसा कुछ नहीं है आपके तो आप करते क्या है कारके शेहर का फेमस गराज बेसिंग मेकैनिकल इंजिनियर है अपने अदम पर कुछ बने की कोशिश कर रहा है यह ओ हो कुट्टों को कितना आप करके वाट जानो इ कुट्टों को किटनाप करके मतलब वही तो इसका धन्दा है और इसके साथ दो लड़के हैं जो यह गाम करते हैं इनका तो पुरा गैंग है हमारे कुट्टे को किटनाप करके हमी से 50,000 रुपे ले रहे हैं तुझे यह कहां से मिल गया बढ़ी लिखी हो इंसानों को पढ़ने ही सकती आई पीटी यू जानू और तू निकल यहां से इस टू मच शड़ आप ऐसा कुछ नहीं है जानो जो पूछू उसका जवाब दो इस शुरू किया था अच्छा एइसा है क्या रहे संथ क्रियेटिव है ना गुड्ड सब केसे हश रहे थे तुम कभी ऐसा करोगे मैंने सोचा भी नहीं था मुझे बस पांच मिनिट दो जानो तुम्हें तो अपनी लाइफ देने वाली थी जानो, मेरा प्यार सच्चा है जानो जी प्यार नाम का शब्द भी तुम्हारे मुझसे अच्छा नहीं लगता You're not fit to love मासुम कुटों के प्यार को कैश में बदलने वाला लड़की के प्यार को कैश में नहीं बदल सकता क्या कल मेरी प्यार को बीच में रखकर मेरे पापा को ब्लैकमेल नहीं करोगे इसके क्या कैरेंजे अब आद अच्छो पड़ गई है कि अच्छा कर लिया हूं किस लड़की को जानु को क्या बात करें नहीं बाई इंसानों को किड्नैप करना क्राइम है कुट्टों को भी किड्नैप नहीं कर सकते क्या है ए बगवान अरे छोटे-छोटे सपने है तुम्हारे एक तरफ जिग्यू को पैसे दे रहा है दूसरी त पर लिया था ना इतना पी नहीं समझतकती वो जाने दो भाई उस लड़की को नहीं पता ना तुझे पता नहीं देती ब्रेक अपोल कर चली गई यह जिग्गूँ करजा स्विकार करता है ब्रेक अप नहीं करता पता नहीं भाई छोटी सी होप तो है भगवान है ना यह इनसान ही है उसके भी रिष्टे होंगे प्यार होगा ख्वाहिशे होंगी कर्जा भी होगा मतलब अभी मेरा दिल निकाल कर टाइम दे ले अपरेशन खेटर रेड़ी है तेरे लिए दो तिन का समय दे रहा हूं मेरा कर्जा चुका दे नहीं तो अपना दिल मुझे दे दे जा कमल हसन को भी पीशे चोड़ दिया है पांच लाग मतलब दस कुट्टों करना होगा यार दो दिन में कैसे मैनेज करेंगे दस कुट्टे नहीं यार एक कुट्टा और एक ही किड्नैप इससे अपना सारा बैड लग खत्म हो जाएगा पांच लाग कौन देगा परसों को यह पेटकर सेंटर आकर कुट्टे के नाखून और बाल कटाकर 25,000 का बिल दे कर गया था अरे या कुट्टे के ग्लेमर के लिए 25,000 कर सकता है वह पांच लाग तो आसानी से देदेगे मैं भी वही सोच रहा हूं साही सोच रहा है सूपब अब निवासी बाबा की दर्शन करके सब्सक्राइब नहीं आओंगा अगर मैं मारना शुरू करो तो नदिया पानी से नहीं नदिया पानी से पर जाएंगी कैसा रहा अधुद बाबादी संजय को बेश दो निवार्मा या संजय शर्मा बाबादी संजय भंसाली को डेरेक्टर आ गया कट के बाद कट के वे सामने आगे बाबा और कट के बाद दोनों में जबर्दस्ट फाइट होगी एक मिनट यह पापा का ही रोइन के पापा से युद्वा वह भी घमासान युद्वा मतलब स्क्रीन ही यह ना वह तो ठीक है सिनेवे का नाम क्या रखा है अमंगल में डंगल रिसेंटली डंगल सु लेकिन आप ब्लैक टिकट वालो पर दिखाते हैं उच नीच का भेद भाव बहुत है बाबा आपके अंदर वह सब छोड़ो स्टोरी की बिगनिंग में जो विले नहीं था उस उतारा मैं बताता हूँ बाबा कैसा है बिजनेस चल रहा है बाबा क्लाइमिक्स में बहुत भगवान हूँ आप मेरे बगवान है पर भगवान कॉल करते हैं तो इस ते चौफ आता है मतलब चार्जिंग खत्म हो गई थी बैक्ट्री वीक हो गई है सर बैक्ग्राउंड लीक हो जाएगा भाई धंदे की कसाम खाकर कह रहा हूं कलेक्शन कम हो गया है स्टेट परश्चन कहा से मिल देए भाई आप कौने बताई है तो ठीक है संताराम दोनों उपेन हो जाते हैं आहां नहीं भाई आपको दस नहीं घ्यारा भीजवा दूगा गूर्ट बाबाबा अ हुआं सोरी वन सेकें है जान की बोल रही हो जाली नोट से बैंको के फ्लाइट खरीद अधा पकड़ा गया तो बतायाँ कि वह पैसे आपके हैं टेस्ट वह रहा भबब नहीं पता है चेंटम्ने मेरा नाम कि आ उन्म तुमनें के नाम तूर बता नहीं उस निलिट नह नाम तुम्हें नहीं पता, मुझे नहीं पता था कि वो फेक करंसी है, इसलिए मैं लेकर भाग गया था देखो जूट मत बोलो, उसने वो पैसे अगले दिन दे दिये थे इसलिए पैसे जूट में दूख ना हो तो उसने कर जलेकर लॉटा दिया होगा अरे देखनी की क्या चरतै ये चैश भी उसका है बैग भी उसका है ऐसे क्या कि रहे हैं वैग भी उसका है, य crouch पर केश भी उसका है बाब जी कहा है बाब जी कहा है यह कुत्ता किसका है अभी पेटकर सेंटर शुरू किया ना तो वही कुत्ता है हमारे कुत्ते को किट्नाप करके हमी से 50,000 रुपे ले रहे हैं मुझे बस पांच मिनिट दो चालो तुम्हें तुम्हें अपने लाइफ देने वाली थी थोड़ी दिन में कुत्ता हा जाएगा स्मोक रेडी रख अरे या स्मोक का काम मैं देख लूँगा ना तूस डॉक पर कॉंसेंट्रेट कर अब यह स्प्रेय किसलिए अगर स्मोक मिस हो जागा तो इस प्रेय यूज़ कर लेंगे बैक अप के लिए लिए इसे फीट कर लिए च काड डिलिवरी करने आया हूं हमारी रोज की जगा मिल सकते हो तुमसे बात कर नहीं कि बहुत कुछ बताना है प्लीज ठीक है पांच मिन्ट में वा आओंगा थैंक्यू कितू बाई चलता हूं यार यार समझने की कोशिश कर ब्रेक अप हो था ना फिर से पैच अप हो रहा आप है कि अपैम साब भूच रहें कि आप घर आ रहा है या नहीं? आँ गरी आ रहा हूं थैंक्छ थूदा कुदा में और इस नहीं देए तू स्मोक ने दिगह, तू स्मोक ने देगह, पैँदा में चल्छ चल्छ झाल झाल कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. हमारी रोज की जगेह मिल सकते हो, तुम से बात करने के टू, बहुत कुछ बताना है, प्लीज? प्रषी मेरा आए मत razor ने कुल exemption? ए बॉपी उस वेबसेट वाली को फोन करना आज की नइट फुल एंजॉय करेंगे भाई को आने में अभी दो दिन बाकी है सर ये एर जी का खर है येस आई नो रिशी ठीक एर भाई सर आप लोग यहाँ पर रेट करने आ है रेट करने के लिए लेकिन हमने क्या किया है इस इंकम टेक्स रेट फोन सीच अफ करको कम आउन ये रूम किसका है ये रूम मेरे भाईया का है सर खोलो इसे कीज तो भाईया के पास ही है सर सुरेश इस सर इस आपन सर वहां कुछ नहीं मिला सर यार जी बहुत जैनुवीन है सर लेगिन करना पड़ता है ना पर्मैलेटीज है इस सेफ में क्या है मुझे नहीं पता सर इसमें क्या है रिशी इस सेफ को सीज करके एड़कॉर्टर में भेज़ दो आज फ्राइडी है ना मंदे गोने ओफिस आने के लिए बोलो हम उनी के प्रिजेंस में हम इसे ओपन करके चेक करेंगे और अगर वो मंदे नहीं आते हैं त अगर मुझे पता होता तो इंफॉर्म करता पर मुझे भी पता नहीं था सर जाकर सिर्फ पास्वड बताना है भाईया उसके बाद वो में डिटेंड कर देंगे पास्वड मुझे मालूम होता तो पहले ही बता देता थेर वो नहीं लेजा पाते आधित नरान बहुत स्ट्रीट ऑफिसर है सर वो किसी के नहीं सुनते हैं अब क्या होगा सर रेड में सीज की हुई सारी चीजों को आईटी हेड़कौर्टर्स के सेफ रूम में रखते हैं उस सेफ रूम को ओपेन करने के लिए एक एक्सेस कार्ड होता है वो एक्सेस अपना नाम बहार आये बगएर वह एक्सेस कार्ड चाहिए वो हमें क्यूं देगा भाया वह तो बहुत स्ट्रिक्ट ओफिसर है चाहे जितना स्ट्रिक्ट ओफिसर हो एक वीकनिस होगी उसकी वीकनिस ही अपनी स्ट्रेंथ है क्या हुआ विला क्या नहीं यार तुझे क्या हुआ निमासी बाबा इस वक्समाधी ले रहे हैं यार ची चल फोन करते हैं या या उनसे कहीं कि मंडे आकर मिलेंगे या प्रिया पांजी यह वह क्या करें जिमी को लेकर बाहर वॉक पे गई है आजाएगी हलो आदित नरायन जी बोल रहे हैं क्या जी आनौ haya आगी यह वोगरрийन इस व persuक है किट्नायप किया है हलो यह सर अपने सुनाना मैंने आपकी बीती को खिट्नायप किया है अँगरो तुम करने जानना आपके जरूरी रही है कितना पैसा कहां पर लाना वो में फोन करके आपको बताता हूं एक और बाद ये मैंटर पुलिस तक नहीं पहुचना चाहिए नहीं तो मुझे खामा खाँ आपकी बेटी को मारना होगा और उसकी लाश आपको मिले या ना मिले समझ गया ना कितने चाहिए इसकी बेटे ने घर जाकर बता दिया होगा पूच रहा है कितने चाहिए थोड़ा बड़ा अमाउंट है लेकिन मजबूरी है देखा कुटे को कितना चाहता है तुम लोगों ने मेरी जान को किड्नेप किया है आपकी जान को हमारी जान की तरह देख रहे हैं सर आप ही उसका ठीक से ध्यान नहीं रख रहे हो मतलब ये तो अब जवान हो गई है उपर से लड़की है देली स्पार करते ही यहाँ वहाँ देख रही है क्या बकवास कर रहे हो तुम आपकी बेबी हमारे पास बहुत खुश है सर अब ये सुनिए आते वक्त कीचर लग गया तो उसे नहलाया भी था तुमने उसे नहलाया मैं अकिला ही नहीं हूँ हम सबने मिलकर नहलाया आपकी बेबी बहुत बदमाश है नहलाते वक्त हम पर हाथ रखकर बदमाश ही कर रही थी अगर मेरी बेबी को हाथ भी लगाया तो तुम लोगों को जिन्दा नहीं छोड़ूँगा अगर यह कुत्ते के मामले में एतना पजिसीव है तो बेटे की मामले में कितना पजिसीव होगँ इन सब से हमें क्या लेना देना सर आप हमारे पैसे बेबी को खर भेज देंगे ठीक है यह वताओ पैसे का लाने है चार मिनार के पास पूरानी मस्जिद हलो पहचाना नहीं थोड़ी दर पहले फोन किया था ना वोई के नैपर बोल रहा हूं यह क्या है तुम लोग एक नंबर से कॉल नहीं कर सकते क्या अच्छा हमारा फोन टेप करना है तुम्हें हम कोई छोटे से बच्चे नहीं है अब जो कहता हूं वो सुनो टाइम वेस्ट क अब समझा मैं हमेशा सिग्रट पीता हूं जितने बार सवाल करेगा उतनी बार तेरी बेटी जलेगी नहीं नहीं मेरी बेटी को कुछ मत करना तुम जैसे कहोगे मैं वैसा ही करूँगा मैं एक करोड और एक्सेस कार्ड लिकर आता हूं यह एक करोड क्यूं भाई ने तो सि करोड रुपे हमारे लिए है अब है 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 हलो क्या टाइम सेंस नहीं है क्या आ रहा हूं मैं पांच मिनट में पहुंग जाओं गोल कुंडा क्यों हमने चार मिनर का था यह क्या इससे पहले तो ओके-ए मैं चार मिनर आता हूं कुट्य कि जाने के गं में रास्ता भूल गया जाच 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 अभी आप देख रहे हैं ने मासी बाबा के सजी समारी की तैयारियां तैयारियां बहुत धून-धाम से हो रही है आखरी बार उनके दर्शन करने के लिए देश के कोले कोले से लोग आ रहे हैं आपने इतना बड़ा फैसला क्यों लिया रात में मुझे त्री मूर्थियों ने बुलाया था बच्चा त्री मूर्थिया मतलब अनिल नसिर जैके न बाबा नहीं बच्चा ब्रह्मा विष्टू महेश क्या कहा बाबा कहा मेरे बिना स्वर्ग ओडियंस के बिना थियेटर जै बुलावे के बाद समाधी लेनी चाहिए आप भगवान है आपकी मृत्यू कैसे हो सकती है जो सिनेमा एक साल चलती है उससे भी एक दिन थियेटर से उतरना होता है वैसे ही आत्मा भी है आपके बिना नहीं रह सकता बाबा मुझे भी अपने साथ ले चलिए प्लीज बाबा लड़की कहा है वहाँ है है मेरा हिसाफ हाँ तुझे ढूंड रा था सौर भाइब एक टिकट दीजिए एक ही है लेकिन नहीं दूंगा क्यों वाटर बॉटल में क्वाल्टर मिला कर सिप करते हुए सेकेंड शो देखना मेरी यादत है लो सुपर अँआ हा है मैं शोचा पूँक्व कोई सब्सक्रांगे वाला हैं सब्सक्रांग होगया शिप ढूब रही है रोज-श जैड ढूब गया रोज है रोज मेस रोज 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 कर लبر द्लम गेरी शिप बड़ी शिप ढूब रही है माल्दीम में डूब गलाई माल्दीम को सब ऑने वाला है इस ग्यानी को सब कुछ पता है मेरी शिप डूब गलाई अब क्या करूं बताएं शिप डूब गलाई सै और आपको सिनिमा कह रहे हैं 10 रूपिस हंड़र रूपिस टेन डूपिस हंड़र रूपिस यह कह रहे हैं कि लगाने पर प्रॉफित प्रॉफित इन्हें उठाई ना और सिनेमा निमासी बाबा हो गया इसी फ्लैश बैक की वज़से उसने मुझे ब्लैक मेल करके मुझे पैसे वसूले शुरू कर दिये सुबर सुबा उटकर भजन करके पैसे कबाना और शाम होते ही सारे पैसे उसके नाम कर देना इनी सबसे पीछा छुडाने के लिए मचे हुए पैसों से कही भागने की प्लैनिंग की थी मैं नहीं मानता कौन सा सिनेमा कितने दिन तक थेटर में चलेगी किस स्टार का समय अच् नहीं पता होता मेरे जैसे ब्लाक टिकट बेचने वाले को पता होता है तर्ष्ट कितना होगा लेकिन पुडूर्सर को पता रहा हमारा प्रीव्यू नहीं होता रीव्यू करती है आपने मेरी अधर क्यों देख रहा है क्या वह पैर पानी ले दे और सर पर शेड़क ले आ ऐसे मेरे हाथों से अपने ये पैर धुलवा कर यह ही है वह पैर वही पानी अम्रित बोलकर मुझे पिलाया था ना अरे बत्मार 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 रुप्जा फिर उधर देख रहा है नया इंटरेवल है क्या रात में नीद आई ना बबा बबा एक छोटा सा प्रश्न है रात में आप ज्यान समाधी में श्री तिरूपती वेंकटेशर स्वामी से गुरुवर बालकृष्ण से कुछ बात ही कर रहे थे बीच में कोई एक और नाम सुना था बाबा सामंता नाम की किसी देवी का वो एक चैतन्यवान औरत है एक पावरफुल नाग दीवता है रात में सामंता सामंता करता है नाग देवता बोलकर जूड बोला तुने और पूजा हेगड़े पूजा हेगड़े तेरे हाथ जोड़ता हूँ मुझे मार मत तुझे एक अच्छा सा आइडिया देता हूँ परवातना का बुलावा आया है अवज उन्हें मुझसे कुछ काम होगा जाना ही होगा आप दुखी मत होना यह मेरा शिश्याप के साथ रहेगा सुनामी बाबा चलता हो किट्टू अब पूरे आज हमारी प्रॉबլ्लम्स पूरीटर से सॉल्फ होगी थांक सत्राट होँ मुंच से स्टार्ट होगी एक इसका नाम बेबी ही है नाम लीके बुलारा हूं तो देख क्यों नहीं उससे पता ऑड़ी न हो ऐसका नाम बेबी है ओपन कर्ने ना एदेख इसमें कार्ड है मतलब इस्तिमाल करने के लिए पैसों के साथ क्रेडिट कार्ड भी दे दिया है अरे ये करेडिट काड नहीं यार यह एकसेस इसे अपना क्या फाइदा यार अगर यह बात पहले पता होती तो शहर में कुटों की तरह कुटों के पीछे भागने से अच्छा इसे पगड़ लेते प्रॉब्लम सल्व हो जाती तों के साथ रहते रहते तिरी बुद्धी भी कुटे वाली होगी पांच लाक मांगने पर एक करोड रुपे देती हैं सम्थिंग इस रॉंग यार अजाएगी सर आप आपकी बेबी से कितना भी प्यार करते होंगे लेकिन पांच लाक मांगने पर सीधा एक करोड है हमें नहीं चाहिए सर हम नीच काम भी नीटली करते हैं बेबी की साथ एक्स्ट्रा अमांट भी आपक अब चुप चाप मेरी बेटी को घर बेजदे वर्ना शूट कर दूगा मैं यार ये बीच में बेटी कहां से आगी मामला तो कन्फूजिंग हो गया मेरी अभी समझ में आ रहा है क्या उसने एक करोड कुट्टे के लिए नहीं दिये थे बेटी के लिए उसने फोन में बेब और कुट्टे को ले जाकर उसके घर पे चोड़ देंगे जाकर उसके बेटी को ले आएगा वो अरे यार भाग-भाग के हमारी हालत खराब अगई थोड़े पैसे हम लोग रख लेते हैं लड़की के पैसे हैं यार गलत बात है चल मेरी बेटी कहा है कैश कहा है क्या बोल रहे हो कैश तो भीज़ो दिया ना तुमने थैंक्स तक नहीं कहा कैश लिया था तो तुझे उसकी रसीद भी दी होगी न ये क्या बात कर रहे हो तुम फिर से question कर रहे हू cigarette मेरे हाथ में है और तेरी पेटी मेरे बाजू में ओ माई काड़ तो घंटे का टाइम और ले ले एक करोड और एकसेस काड़ गोल कोंडा में लेकरा दोबारा टाइम नहीं दूँगा सिर्फ तेरी पेटी के लाश कूरियर में भेजूँगा बाई ए ए सुन सुन मैडम क्या हुआ जीमी कहीं मेल नहीं थे जीमी कहां जाएगी जानकी के साथ वॉक पर गई है जीमी मतलब उन लोगों ने कुट्टे के लिए पांच लाग मांगे थे और दूसरों ने बेवी के लिए एक करोड मांगे एक करोड और एकसेस काड़ एक ने चार मेरा ना निक लिएक और दूसरे ने खुल कुंड़ा मतलब यह पैसा असली के लिए पर इसके पास नहीं है दूसरी के पास लागिया शिट बेवी सुनिए क्या हुआ क्या हुआ जी क्या हुआ डाल जो एंबुलेंस में गॉल करो अरे यार यहां इतनी सारी पुलिट जो आई है कहीं इसका मालिक उपर तो नहीं निकल लिया नहीं यार यह केस बहुत आगे बढ़ गया है अकर हम दिखेंगे तो पकड़े चाहेंगे और हमारी जो फाट लगाएंगे अब क्या करें यार निकल चलते हैं चल चल निकाल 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 कि सब्सक्राइब के लिए इस केस के लिए स्पेशल ओफिसर का पाइंट किया है अगर तू नहीं भागा तो मैं तुझे शूट करतूंगा जीने का कोई चांस ही नहीं और अगर तू भागा तो तेरे उस टर्ण तक पहुँचने तक वेट करूंगा सिर्फ एक बुलिट खर्च करूंगा तेरे लिए अगर तेरी किस्मत अच्छी होगी तो तेरी जन्दिगी बच जाएगी चॉइस इस तुझे मौका चाहिए या मौत चाहिए सर दशूर कीजिये न यह कॉफी एतनी ठंडी क्यों है सर वो भाग जाएगा सर बोलिये सर आंटी पुलिस यह इंसिडेंट कब और कैसे हुआ जानू ने किसी पर फोन पर बात की और हमारे कुटे को बाहर लेकर चली गई उसके बाद कुछ लोगों का कॉल आया और फिर उन्हें टेंशन हो गई मुझे इतना ही पता है किड्नाप किस ने किया है यह तो शायद उन्हें भी नहीं पता फोन पर उन्होंने किस से बात किये भी नहीं पता पता नहीं जानकी की कॉल लिस्ट देखी क्या यह सर लास्ट कॉल कृष्णा मूर्ति की थी सर कृष्णा मूर्ति जब जानकी को उसके बारे में पता चला, तो उसने उसे ब्रेक अप कर लिया तुम्हें पता है वो कहा रहता है? कार केर, माधापुर में सा रामारुज, सर दस मिनट के अंदर वो मेरे सामने होना चाए इनकम टैक्स कमीशनर आधित्य नाराइन की बेटी जानकी नाराइन का आज दोपह में अपहरन हुआ है ये बात जैसे ही पुलिस को पता चली, उन्होंने किड्नैपर्स को पकड़ कर आधित्य नाराइन जी का दिया हुआ एक करोड कैश भी बरामत कर लिया इन तीनों किड्नैपर्स से अभी बंजारा हिल्स के पुलिस टेशन में पूछताच हो रही है इनका नाम है किट्टू, अपू और पालू ये लोग एक तरफ कार मेकानिक का काम करते हैं और एक तरफ किड्नैपिंग करते हैं पुलिस इनसे अब और जानगाई हासित की कोशिश कर लिए है मार दे, मार दे, किल में आई से मारना चाहता था मुझे, यू वांट इट पील में आप मेरे भगवान हो भाईया, मैं आपको कैसे मार सकता हूँ क्या है ये सब, एक करोड कैश क्या है, ये लड़के कौन है, ये मैटर पुलिस तक कैसे पहुँच गया आपने एकसेस कार्ट के लिए बोला था, और मैंने अपने खर्चों के लिए उससे एक करोड कैश मांग लिया था खर्च के लिए मैं दे देता ना, सौरी भाईया, सौरी मत बोल, सब खेल बिगाड कर रख दिया, उस सेफ के अंदर क्या है, पता भी है तुझे, अगर पता चल गया तो पकड़े जाएंगे, बीच सड़क पर खड़ा करवा कर शूट कर देंगे, भाईया, आप ही बताएं कि आखिर उसमें ऐसा क्या है, यह मैटर पुलिस तक पाहट चुका है, कल या बसो हम तक भी आ जाएगा, मैं आदित नरायन को फोन करके यह पूछू कि यह मैटर पुलिस तक आखिर कैसे पहुचा, यह सब पता करने के लिए हमें आदित नरायन नहीं चाहिए, वो तीनों आए, उन्हें पकड़ो, सब कुछ बाहर आजाएगा, मैं उन्हें खुछ पकड़ूँगा, अगर इस पार कड़बल हुई, तो सोचुमा नहीं तुम्हेरा भाई है, जो अरे यार, फिल्मों में दिखाता है कि पुलिस टसर में चड़ी में बठा के मारतें वैसा करेंगे क्या, अरे यह सारी बातें अभी को कर रहा है, चड़ी पहना भूल गया हूं यार, अरे अरे, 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 लड़की कहा है, हमें पता अरे, लड़की कहा है, हमें हमें बल्कुल लिपता है वार बार ऐकी बात के लिए तुम लोग, जब थर्ड डिगरी लगे गी तब जब आप निकलेगा तुम लोगों के मूह से, भूब ने कोई दिगरी कोई नहीं किया सर, अरे, अरे, यह यह ए, यह नहीं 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 यह यहां पर पिटाई की कोचिंग होती है एक करोड कैश मिलने पर भी तुम लोग जर्म कुबोल नहीं कर रहे हो बहुत शातिर लगते हो तुम लोगों का कैश के साथ रंगे हाथ पकड़े जाने पर उन खुट्तों को किड्नैप करने वालों ने इंकम टेक्स ऑफिसर की बेटी को किड्नैप किया होगा ऐसा सिर्फ मेरे मन में डाउट था लेकिन अब जैसा तुम लोग कह रहे हो पहन्ट पर सेंट तुम लोगों नहीं किड्नैप किया होगा सच मैं इसे देखकर बोल यही लड़की तो किट्टू की गल्फ्रेंड है सर यही लड़की यादित रनारायन की बेटी अ massive डिनेपो का हुआ है सर जानू की जिन्देगी खत्रे में हैं सर प्लीज सर कुछ कीजिए सर नहीं तो हमें चोड़ दीजे सर हम जाकर बचा लेगे प्लीज सर कॉमेडी अच्छी करता है तो किसी कॉमेडी शो में ट्राइ कर इन्हें गाड़ी में बेठाओ रामानोज जी बोल बंदरा भाया पुलीस उन्हें चीप में बैठा कर ले जा रही है तू उन्हें फॉलो कर यहीं यादित नारायन की बेटी है बेठा तूमसे बात करनी है किटू बहुत बाते करनी है तूम किसी से प्यार करती हो डाड बेजी से कोजे बताओ किटू बहुत अच्छा लड़का है I love him अच्छा लड़का इसलिए प्यार किया या प्यार करने के बाद वो अच्छा लड़का बन गया नहीं पापा मेरा दिल गलत नहीं हो सकता फैमिली बैग्राउंड क्या है उसका? उसकी फैमिली नहीं है फ्रेंस के सिवा है और और एजुकेशन? मेकैनेकल इंजिनियर लेकिन वो गराज चलाता है दोस्तों के साथ तो जॉब क्यों नहीं कर रहा है वो? बड़ी आटो मोबाइल कंपनी शुरू करना उसका एमिशन है सो इस एम्बिशियस उसको मैंने में सिर्फ पचास जारी नहीं चाहिए करोणों चाहिए होंगे कम ओन डैट ओके ओके तो पहले किसने प्रपोज किया? मैं नहीं मतलब वो तुमसे प्यार नहीं करता है तुमारे प्रपोज में उसने प्रफिट देखा होगा इसलिए हां कर दिया होगा पापा उसे आपके स्टेटस के बारे में कुछ नहीं बता तुमारा फानेशल स्टेटस जानने के लिए तुमारी लाइफस्टाइल काफी है वो तुम्हारे पैसों के लिए तुमसे प्यार का नाटा कर रहा है आप जो भी कहें कि तुने सिफ पैसों के लिए मुझसे प्यार किया है मैं नहीं मानती जितना असान दिल देना होता है बेटी को देना उतना असान नहीं होता है मैं बाप हूँ मेरे अपने कुछ डाउट्स हैं मैं जो बोलूगा तुम करोगी क्या जैसे ही तुम हैदरबाद लेंड हो जाओगी मेरा दोस्त तुम्हें 25 लेक्स देगा मैं जो पता है तुम एयरपोर्ट पर उतरते सीधे गराज जाओगी कार रेपेर का बहाना बनाकर वो 25 लेक्स तुम जानकी के कार में ये बैग मिला तुम अपने पास ही रखो कल सुभे ले लूँगी येलो बैग येलो कीज ओके थैंक यू आप तुलिए आपके टेस्ट में खिटू जीत गया मैंने जैसे पैसे छोड़े थे वैसे मुझे वापिस मिल गया है मतलब मैं हारा नहीं विटा मै तुम्हारे सेलेक्शन जीतने का मतलब है मेरी परवरिष जीत गई है अद लेकिन वो कैश बेभी वह फेक मनी है फेक मनी करना पड़ता है बेटा पैसो कही नहीं जरुद पढ़ने पर जूट का भी इस्तिमाल करना पड़ता है वह फेक मनी अपने पास ही रखना मैं वहां क किट्टू से बात करके तुम्हारी शादी के लिए मूरत फिक्स करवाता हूँ थैंक्यू डाट, थैंक्यू सो मच आम सॉरी किट्टू, आम मिस्स यू, कहा हूँ किट्टू जंगल मुझे बच्पन से पसंद है इनसानों को मारना उससे भी ज़्यादा पसंद है हतकड़ी खोलो इनकी जी सर चलो भागो सर, इप यू डूट माइड, आप हमारा एंकाउंटर नहीं कर सकते सर क्या बोला? आपको लगता है कि जानकी कहा है हमें पता है वही अगर हमें मार दोगे तो आपको लोगेगा कि आपको नहीं पता कि वो कहा है क्या बात कहीं भाई, सही लोजिक है अबे पागल, इधार आ या खड़ा हो जा, चलो आप भागो अगर खड़े रहे तो कुट्टे की मौत मरोगे और अगर भागे, तो उस टर्निंग तैक मैं वेट करूँगा दोनों के लिए एक-एक बुलेट यूज़ करूँगा किसमत अच्छी रही तो बच भी सकते हो हाँ, बोल भाया, पुलिस उन लोगों को शूट करने वाली है मुझे वो कार्ट चाहिए बले इस पुलिस वाले को मार दे लड़के नहीं मरने चाहिए चौइस इस यूर्स, तुम्हें मौका चाहिए या मार सर, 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 प्लीज सर, प्लीज सर सर, उन्हें मर शूट कीज़े, सर, सर, प्लीज सर सर प्लीज सर वह कुछ नहीं जालता सर यह किस है इसकी गरह ने गई है तुम लोग भागया सर वो भाग गया सर यह कि अच्छा था इसलियो गन नहीं चलिया बाबा का अश्रवाद जय निवासी बाबा गन नहीं चली न वह बाबा की वज़े से नहीं गन में बुलिट नहीं थी इसलिए का रुकती पैरों में टकर गये मैंने छुपकर बुलिट निकाल दी वक्त नहीं है जानू वह खत्रे में उसे बचाना ही होगा सब्सक्रिए के लिए उपन करते ओपर रखा हुआ था अपने कोई काम का नहीं यह सोच के मैंने कार्ड वहीं फेक दिया था अभी अगर वह एक्सेस कार्ड हमें मिल जाए तो किड्नापिंक के बारे में हमें कोई क्लू मिलेगा यार गराज जाने के लिए हमें कोई नो कोई गाड़ी तो चाहिए होगी तो सब्सक्राइए जी केरी को कि यूलBig तो सब्सक्राइए तो मिलेख देखे साफ्वाइशनि सब्सक्ताइए यह कि यह देता नहीं है कि यह क्या यह तो चेहरा दाए धिरेकएallahi यही विम्हारी बता रहा है क्या हुआ भाई आप उसके उपर गिर गए जान बूच के नहीं गिरा था बेवकूप मुझे जान पहचान का लगा इसलिए ठक्राया इसने ऐसा क्यों कह दिया ट्रेलर दिक्र सिने में बता रहा है इससे चौकन ना रहना पड़ेगा मुझे अब लाताम भाई यह सामने आकर क्यों बैठ गया कर दो अब है इस प्रक्राइब ने तीशू पेपर क्यों खा रहा है आप अब टीशू पेपर क्यों खा रहे हैं आप एचिशू पेपर खाने से बाड़ी के टीशू स्ट्रॉंग होते हैं ऐसा टीवी पर बताया था निमासी बाबा निमासी बाबा तो इसने मुझे पैचान लिया ठीक है भाई निकल रहे हैं कौन है खिटू और उसके दोस्त गारेज में नहीं है वह जहां कहीं भी हो उन्हें पकड़ कर लाने के लि कि तुम्हें सबकुछ पता यह बात मुझे पता है क्ए तुम्हें पता है यह फिरा गया क्या पता है तुम्हें तुमने कुछ नहीं देखा ना मैने सबकुछ देख लिया अधाधा ठीक है ना अधाधा दिख रहा है ना लगता है इससे पता चलिया कि मुझे आधा ही दिखता है देखो तुम चाहतों कि यह बात किसी को पता ना चले तुम मेरा दस में बेवज़ा 50 सुच रहा था यह तो दस में ही मान गया बड़ी अच्छी बात है यह क्या है दस है यह तो मुझे पैसे धे रहा ह्ए क्यों यह पैसे तुम मुझे क्यों यह दो रहे हो और देख बात कि से बात कर्रें इस उस काले कव्वे को और उस मोटे को यह बहुत पता नहीं चलनी जाहिए तू कव्वा है क्या मैं मोटा हूं क्या फिर कुछ में बोलता है कर दो कर दो कर दो करना जल्का हो क्या आता हूं कर दो कर दो जिन बाबा का अभिशेक कर रहा चाहिए उनके आगे तो सुसु कर रहा तेरी अभिशेक क्या करूं अरे भाई मैं तो बस यहां पर हलका हो रहा था सबस्व. दो भाई ऐसे माला तो मुझे डालोग कर दोुझा क्विश्य चान का रही चांद का इमीर मिल गई है कौन है कि गाड़ी पीचे गुमा हाँ ठीक है अब है याद कर उसे कहां फेका था अरे हार मैंने तो इधरी कहीं फेका था कि प्रेकोई आए यह कौन है यार पता नहीं है है और एक्सेस कार ले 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 लाली यूटा नहीं अब बोलो बद्रा अबहिया मुझे यहां पर एक कार्ड मिला है कार्ड मिला है आई टी डिपार्टमेंट का लोगों उस पर यहीं है यहीं वो एक्सेस कार्ड जो हमें चाहिए उसी लेकर अभी कि अभी आई टी हेटकॉर्टर्स चले जाओ रिशी को कॉल करके वहा आने के ल कि अभी कि अभाबा सिफ्टी के लिए फोन लख लेता है यहीं यह वो एक्सेस कार्ड अरे पुलिस आ लेकिन कोई देख क्यों नहीं रहा है बार निकाल बार निकाल चल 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 जल चल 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 आ ए शेशू चल डिकर पुलिस आ रही है मापरे पुलिस अब आपे रूप जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो तो बच कर जाना नहीं चाहिए भर्यार इस फोन तो कि कौन आ रहे हैं करो करो क्या रहें चाहिए है अभी जिसने कॉल किया था उसे सेफ चाहिए वो आइटी हेडकोटर्स में है अधित्यनारान आईटी कमिशनर है अभी अगर वो सेफ चाहिए तो कार्ट ज़रूरी है उस एकसेस कार्ट के लिए जानू को किड्डैप किया है एक सेफ के लिए अगर को इतना कर रहा है इसका मतलब वो कंटेंड उनके लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है अगर वो सेफ हमार कि वह गारा को टुम्हें लोग यांज चाहिए लेकिन तुम लोगों कभी देखा नहीं एंधि कि लोग नई हो अगर फौश्यन में यह आंसर है तो मजा आताहि ना देख रहे हो क्योंकि हमें दूसरे के चैर अच्छा लगता है ठीक है चलो है वहां CCTV कैमेरा है पीछ आओ मतलब दूसर रास्ते सी चल्ण मैं आं अ यह कुर जल्दी कर देख यह संड़ी राथ को क्या प्रावब्म हो गई कहा यह जल्वे खराब गन खराब गाड़ी और अब ये कुट्तों की गाड़ी क्या ये अगर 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 को या तो पकड़े जाएंगे मेरे फोन में बैलेंस नहीं है अपने फोन से करो ना बत्रा का फोन है इसे पासवर्ट बताओगा पूछ लेते हैं वही फोन कर रहे हैं बात करो ना हलो हलो सर काड लेकर आए हैं पासवर्ट बताएए ओपेन कर दो गुड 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 पासवर्ट नोट कर लो सर बताएए सर six seven eight six seven eight sir one two one two sir बया अब तू यहां क्या कर रहा है हलो sir हलो sir जोगा उटाएव पार हलो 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 जार सेफ लेले उटल जल उटल अब क्या करें यार अगर मैं सही सोच रहा हूँ तो वही हमें कॉंटाइक करेगा नहीं प्राइविट नमबर है हेलो मैं एर हूँ मुझे सब कुछ पता होता है अगर मेरा गेस सही है तो तुझे अब तक सब कुछ पता चल किया होगा जानकी कहा है तो यह बात है तुझे जानकी चाहिए मुझे सेफ चाहिए तुझे ला कर दे दे मैं जानकी को सेफ ली तुझे दे दूँगा कहां पर आना है रोड नमबर फाइव औलको फैक्ट्री कॉर्न बिल्डिंग ओके क्या हुआ है क्या है वह आवास किस कि थी एयर है क्यों वह बहुत बना साफ है बहुत डिंजर्स बहुत डिंजर्स तो उससे बच कि रहना तुम उसे चानते हो वह आना है वह बहुत खुशी से जी रहा था उसी करण में ऐसा ओगे आए कौन सा बड़ा काम किया अगर बताता होता तो ब्लैकमेल क्यों गया नहीं मिलतु तो सामने एक रुपय का खर्चा क्यों खड़ा हो जाता है इस बार यह मिल गए भाई अभी नहीं छोड़ेंगे नहीं मिलना क्या है भाई हम तो आपके पास यह आ रहे थे हमारे पास तुलाओ कैश दो वो अपने मोदी जी ने कहा था ना के कैशलेस इसलिए हम हाथ में रख रहे मतलब मतलब हाई आपको तो मेरी मुश्किल है मेरी प्रेम कहानी पता है ना आप भी तो एक लवर ही हो ना तो सिरफ आप भी समझ सकते हो भाई यह फेर से पागल बनारा है जानू के लिए ही ना हां ठीक है पहले वो काम कर ले जा था जा आइक भाई उसने कैशलेस कहा था तो बिना कैश की वो पैसे कहां से देगा भाई पेटियम कर देगा वो भाई वह अम सब को फिर से पागल बना जया है जल्दी वारे यार अट अब कि एक सेफ का ध्यान रखना मैं अंदर चाहां था था तो यह अपना ध्यान रखना हां कि सोचा था कि सेफ लाने वाला दर्मिंदर पाजी की तरफ सिक्स पैक वाला होगा सीमकाट जितना देखता है यह तो कि सेफ कहां है जानू कहां है एई कि तो कि तो अ हो है समझ कई समझ कई समझ में आई ना समझ में आ गया समझ में आ गया तुम्हारी समझ में कुछ आया क्याल लगाआ् पिचेट। तुमसे मिलने आ रहे थी, तो उठा लिया कि टू। मुझे नहीं पता था कि वह कुत्ता तुम्हारा एचानो। तो वह तुम थे। वह बताने का कोई नया आइडिया निकाला होगा मुझे क्यों नहीं बता है कि तुम्हें प्यार से बेवी बुलाते हैं हलो दो मिनिटा ब्रदर इंक्प्रमेटर पर बात कर रहे हैं ना परसनल बाते अगर प्राइवेट में की जाए तो अच्छे लगती है मेरा सेफ कहा है पहले ये बता मुझे बाहर कार में है ए बद्रा बहिया जा ले करा जी बहिया ठीक है प्रदर हम भी चलते हैं तु लिमिट पार करेगा मेरी बुलेट गन पार करेगी तु ने सेफ ओपन किया था क्या पता इसका मतलब सेफ ओपन करने पर समझ में आएगा इसलिए उस सेफ के लिए इतना टेंचन हो रहा है अब तक सोचाता सेफ आने के बाद तु बज जाएगा लेकिन अब सेफ आने तक ही तु जिन्दा रहेगा जा बद्रा पीछले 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 मिल गए वोलो गाड़ी कुमा खाड़ी कुमा खाड़ी कुमा यार यह लो कहां से आगे अब भाई आप यहां ए ओ किट्टु कहा है वो तो मुझे नहीं कहा है हम अभी तक अंदर रहा है कुछ सब्सक्राइब कर सुनता ही नहीं है वह अकेले नहीं आया है बहुत बड़ी गैंग लेकर आया है गैंग हां मैंने उन्हें बाहर देखा वो लोग इसी तरफ आ रहे हैं हेलो सुनिये ना लगता है वो कुछ दिनों के लिए बाहर गए है आजाओ ना तुम्हें कितनी बार समझाया है संसेट के बाद फोन मत करना अभी संसेट नहीं है मिद्नाइट है अंधेरे में गलती हो जाएगी गलती तो अंधेरे में ही करते हैं इसमें नया क्या है करता है बाल शायद इस किट्टू का माफिया बैक्राउंड है भाई इसका बैक्राउंड बहुत खतरनाग लग रहा है भाई यह सारे के सारे मुझे पक्का माफिया नजर आ रहे हैं सिर्फ पांच लाग रुपे के लिए इतना बड़ा रिस्क क्यों यह कौन है रात में संक्लासे पैंड कर क्यों गूम रहा है पता नहीं भाई यह भाई ने टाइम दिया था ना किड्नी देने को कहा था ना देना पड़ेगा किड्नी बात क्यों नहीं कर रहा है बहरा हो गया है क्या भाई आप देख रहे हैं उस भाई को वह माफिया से नहीं डारेट उनके आदमियों से बात कर रहे हैं यह वह नहीं है कुछ तो मैनेज करना पड़ेगा चुब क्यों हो गए तुम लोग आपस महीं बात बहुत ही घ्राइब रहा हैं उपर से यलोशट वाला है तो बहुत ही खतरनांक लग रहा है हम लोग कंप्रमाइस कर लेते हैं ग्युव लुट जो ऑग वरना लाश बन जाओं जाओं एसा बोलना है हैं म doctrement जा सकते लगता है हमें मारने के लिए शाये पांच लाइक की बात हुए होगा इनलोग Consider M तेरी तु तुझे कार लाने को बोला तो तु सिदा भाग गया मुझे बढ़ाया भी नहीं सौरी बाई जल्दी में था ठीक है सेफ लाने के लिए तु टाइम पर आया अब जल्दी हैल्प कर पूलीस उतार चली अहां से निकल यही है तेरा अड़ा लड़की को यही छुपा अब क्या हुआ यह लोग तो सेफटी के लिए पुलिस भी लेकर राये हैं अंदर फाइरिंग हो रही है सर हम रिस्क क्यों ले कंट्रोल बें फोन करके एक बटालियन रेजने के लिए के लिए बाई हजो और नहीं गोरी लग जाएगी तेखा तुने पुलेट से भी डटते बुल्डोजर की तरह सामने खड़े हुए अभी तक क्या हिम्माद दिखाएए भाई चला गोली चला भाई गोली चला चलाओ चलाओ भाई चलाओ मुझसे पंगा मत लेना अगर सटक गई तो एक एक को मार डालूंगा अरे देख के चलाओ भाई विज यह है किस गैंग का पता नहीं भाईया बहुत ही कन्फ्यूजिंग करेक्टर लग रहा है मुझे तो यह अरे यार बुलट खता होगी दो बुलट देना तकले यह कोई बैंक जो तुझे कर्द दूंगा इस गुन की बुलट के तेरे गन में चलेगी चलाओ अरे बीज में कौन याद कर रहा है हेलो कहां पर हो बताओ मैं खुद ही आ जाती हूं आकर क्या करेगी आजा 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 यहां तो घरी के काठी के तरह गोल गुंकर गोलिया चला इंसान है किड्ना भी वही करता है रस्ती भी जला देता है वाई सुनो ना दो नहीं यार यह चल जा है इतना बड़ा शूट पैन रखा है बिल्कुल भी हेल्पिंग नेचर नहीं है क्या चाहिए एक बाजो मैंने गण चलानी शुरू करती तो मैं किसी की नहीं सुनता है क्या हुआ सब लोग साइलेंट क्यों हो गए मर गया डर के भाग गये भाई दिवार पर गोली के चला रहा है अरे बापरे इतनी देर से मैं दिवार पर गोली चला रहा था है तुम लोगों को वान करने के लिए दिवार पर गोली चलाई है अगर उस छेद बरी दिवार को देखकर कोई मेरे सामने आया तो वो छेद उसकी बाड़ी पर होंगे और उसकी बाड़ी समशान में चीर दूंगा सब उस बैक की वज़े से वह पैसे फेक क्या तुम जनते थी कियो फेक मनी है हां किटू धोका दगा बदला तुमने चीट किया मुझे कम ओं लेज़ को सब कुछ बताएं यहीं रहूंगा मुझे अभी जानना है तुम्हारी वज़े से अब पुछ नाम का शब्स तुम्हारे मुझे अच्छा नहीं लगता क्या गैरिंटी है कि जैसे तुमने फेक मनी दिया वैसे तुम्हारा प्यार फेक नहीं है तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं ना तुम ठीक हो ना सौरे किटू अगलती मेरी है मस्से अगलती हुई थी यहीं बात में तुम्हें बताना चाहती थी ठीक है लेकिन यह जगा सही नहीं है बाहर चलकर बात करते हैं घ वोके यहां पुलीस यह लिस्च इजू अहरे पकड़ा ञेकिन्स फ्यमी क्रावक यह तुम्हेज आफश न यहां बी याघ क्लने, कहा था ना दस हजार दूँगा बस मुझे शांती से करने दे शांती से क्या करने दू Цुछे कहा है तू है क्या लगता है चला गया तो इस भाई सहाप को रात में दिखता नहीं है हलो हलो टीचीपी बोलो सीटी के बाहर एलको फैक्ट्री को पुलिस ने सराउंड कर लिया है तुझे पांच मिनट का समय दे रहा हूँ आस पास एक भी पुलिस नहीं दिखनी चाहिए समझ क्या हलो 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 टु तुट बोलड़ा था तुन्हे किड्नैप नहीं किया है हा इचा रूभ गयनरी इतने सारे लोग जरू से अंक हैं तो लगनल पुलिस इतन को अरे एनारश pa अहलां सब्सक्राइब किसी को अरेस्ट मत करना सर लेकिन क्यों सर जस्ट फॉलो माय ओर्डर्स अबाउट दो मिशन ओके सर यह क्या सर इसने जानु का किड्नाप किया है सर वह बड़ा ब्लैक्मेलर है उसे कैसे छोड़ सकते हैं उपर से ओर्डर हमें कुछ नहीं कर सकता दढ़की मिल गए ना जाओ यह चल ले चल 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 तैंक यू वो सेफ के लिए अपने पास जरूर आएगा सब तयार रहना आ गया सेफ कहां है सेफ कहां है स्प्रे कहां है आदित्य नारायन की बेटी जानकी नारायन जिसका अपरन हुआ था वो अप सुलक्षित घर लोटाई है इस केस में जिन तीन लड़कों को अरेस्ट किया गया था वो निर्दोश पाए गये हैं और पुलिस ने उन्हे छोड़ दिया है लेकिन इस की डैप के पीछे जो असली गुनहेगार है वो अभी भी फरार है